देखे फिट से पता दे रहा हूँ इसमें पांच इस्टेप है, सबसे पहले स्लाइडर पर जाएंगे ग्लाग डेटा यहाँ पर एनाइबल कर देंगे 0, 100 minimum value, maximum value set कर देंगे ठीक है, सेकेंड इस्टेप है इसके अपने आपने स्लाइडर को बस ना दिया हो कोई भी ऐसा तैग नेम जो स्लाइडर को मत दिया हो उसके लावा कोई भी दे सकते है तो यहां मैंने क्या किया सबस्क्राइब तो क्या होगा वो देखो किया कि और नाम दिदिए इसलिए मैंने दिया था ठीक है कि आपको फुदि हुआ देगा टाइम में आपने second select कर लिया अगर second ना select हो रहा हो तो यहाँ पर आप उसको window viewer को close कर दियेगा ठीक है अब आपने क्या किया second select कर लिया और pen में आके slider का नाम दे दिया यह slider का नाम A दे दिया ओके करके बाहर आगे इसको भी same tag name दे दिया इसको भी आपने दे दिया same tag name इयार और पाचवा स्टेप है special पे गए configuration में गए historical login में गए enable कर दिया जितनी का data record करके रखना है और 20 days का record करके रखना है ठीक है इतना करके close कर दिया मैंने ओके किया और यहाँ पर आपको यह represent कर रहा है दिखा रहा है show कर रहा है real time value और साथी साथ historical value भी यह दोनों value represent हो लिए यह तीन बार हम online offline आये है सबका data यहाँ पर आ रहा है यह अभी वाला data है recently जो data आया हो यह है यह यह आ रहा है ठीक है got it समझ में आ गया ओके सर्व ठीक है आप लोग try करिएगा सभी लोग try करके group में send करिएगा ठीक है बागी next topic कल बताता हूँ अगे थैंक यू इसल्दा आने नहीं बन नहीं कल बताईएगा सर्व हां बन नहीं रहा सर्व कल बताईएगा अज इतना हो सकता है कल कर दूंगा रिपीट कर दूंगा फिर से एक बार रिकॉल कर आदूँगा आप लोग को ठीक है फिलाल आज आप ट्राइ करिएगा फिर आप जब कल देखेंगे तो जातर समझ में आएगा ठीक है जितना हो सकता है ट्राइ कर लिएगा वीडियो देख लिएगा रिकॉर्डिंग देख करिएगा ठीक है ठीक है ओके